स्वागत है दोस्तों आप सभी का Civil Stuff यूट्यूब चैनल के एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों आज से हम Principle Of Superposition एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं, स्ट्रेस एंड स्ट्रेन इस टॉपिक के ऊपर। तो Principle Of Superposition के अकॉर्डिंग सबसे पहले मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, तो क्योंकि ये स्टेटमेंट फिर आपको और अच्छे से समझ में आएगा। दोस्तों अब तक हमने सिर्फ सिंपल स्ट्रेस के ऊपर पढ़ा है, जैसे कि अगर ये कोई एक बार है, इसके ऊपर अगर मैं टेंसाइल या फिर कॉम्प्रेसिव फोर्स लगाता हूँ, ठीक है, से यहाँ पर मैंने टेंसाइल फोर्स लगाया हुआ है, तो इसकी वजह से इस बॉडी का कुछ इलोंगेशन होगा, इस बॉडी का जो एग्जिस्टिंग लेंथ है उससे कुछ इसका लेंथ इंक्रीज होगा, जो कि डेल्टा एल होता है, इस जो कि हम कैलकुलेट कर सकते हैं P L into A E इस फॉर्मूले का यूज़ करके। बट एक्चुअल कंडीशंस ऐसी नहीं होती है दोस्तों, ये ऐसे सिंपल कंडीशंस नहीं होती हैं। अभी फॉर एग्जांपल यह एक कोई बार है, ठीक है, ठीक है, ए बी सी और डी, इसका लेंथ एल वन है, इसका एल टू है, इसका एल थ्री है, ठीक है, टोटल लेंथ से एल है। अब दोस्तों यहाँ पर इस A B C D, A B B C और सी डी, इन चारों, इन तीनों पार्ट्स के ऊपर अलग अलग फोर्स अप्लाई हो रहा है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर कोई दस किलो न्यूटन है, यहाँ पर पाँच किलो न्यूटन का फोर्स है, ठीक है, यहाँ पर से थर्टी किलो न्यूटन का फोर्स है, और अगेन यहाँ पर फिफ्टीन किलो न्यूटन का फोर्स है। मतलब इस बॉडी के इंडिविजुअल पार्ट के ऊपर नंबर ऑफ फोर्सेस एक्ट हो रहे हैं। तो हम इस फॉर्मूला का यूज़ करके इस बॉडी का इलोंगेशन या फिर जो भी चेंज इन लेंथ होने वाला है वो इजीली कैलकुलेट नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पर अलग अलग फोर्सेस अलग अलग पार्ट्स के ऊपर अप्लाई हो रहे हैं, राइट। तो इस बॉडी का अगर हमें डिफॉर्मेशन, रिजल्टेंट डिफॉर्मेशन अगर हमें कैलकुलेट करना है, क्या रिजल्टेंट, रिजल्टेंट डिफॉर्मेशन अगर हमें कैलकुलेट करना है तो हमें यूज़ करना पड़ता है Principle Of Superposition. ओके, तो Principle Of Superposition अब आपको पता चल गया कि किस केस में हमें यूज़ करना है। तो जल्दी से इसका स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं क्या है। When a body is subjected to number of forces, right, number of forces, देखो यहाँ पर नंबर ऑफ फोर्सेस एक्ट हो रहे हैं ten kilonewton, five kilonewton, thirty kilonewton, fifteen kilonewton at different parts of the body, acting on a various parts of the body along its length. देखो यहाँ पर भी एक कंडीशन होता है कि ये इस बार का एक लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस होगा, इस एक्सिस के ऊपर ही ये फोर्सेस सारे एक्ट करेंगे अलॉन्ग इट्स लेंथ। तो वही यहाँ पर लिखा है along its length, then the resultant deformation of the body is equal to the algebraic sum, algebraic sum of the deformation of the individual section. ठीक है, अब देखो ध्यान से देखते हैं। अब जैसा कि यहाँ पर तीन पार्ट में हमने इस बॉडी को डिवाइड किया हुआ है, L one, L two, L three. तो वन बाय वन इस इंडिविजुअल पार्ट का डिफॉर्मेशन कैलकुलेट करते हैं। एल वन पार्ट का डिफॉर्मेशन क्या होगा, for example A B, delta L A B, इसका डिफॉर्मेशन क्या होगा, force P one into L one upon A E. Cross sectional area as well as the modulus of elasticity से इस प्रॉब्लम के लिए हम कांस्टेंट लेते हैं, तो डेल्टा एल ए बी हमें मिल गया। सिमिलरली बी सी पार्ट के लिए क्या होगा, delta L B C is equal to P two L two upon A E. Similarly C D part के लिए कितना होगा, P three L three upon A E, right. तीनों पार्ट्स का हमें डिफॉर्मेशन मिल जाएगा। तो रिजल्टेंट डिफॉर्मेशन क्या होगा दोस्तों, resultant deformation for bar A D will be equal to delta L A B plus delta L B C plus delta L C D. मतलब क्या किया हमने, अल्जेब्रिक सम किया, जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ algebraic sum of the deformation of the individual section. ये क्या कैलकुलेट किया हमने, इंडिविजुअल सेक्शन का डिफॉर्मेशन, उन्हीं का हमने अल्जेब्रिक सम किया तो हमें पूरे बार का डिफॉर्मेशन मिल जाएगा। तो यहाँ पर फॉर्मूला क्या बनता है दोस्तों, delta L is equal to delta L A B P one L one upon A E P two L two upon A E plus P three L three upon A E. तो ये फॉर्मूला क्या है हमारा दोस्तों, Principle Of Superposition. यहाँ पर हमने तीन लेंथ में इसको पार्ट, इस बार को डिवाइड किया था, इसलिए यहाँ पर तीन क्वांटिटीज़ आपको नज़र आ रही हैं। यही फॉर्मूला दोस्तों एक्सटेंड होके अगर आपके पास number of N number of अगर पार्ट्स है तो यही formula P N L N upon A E ऐसा हो जाएगा। एंड यही है दोस्तों हमारा Principle Of Superposition. एक बात आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है Principle Of Superposition को अप्लाई करने के लिए। देखो दोस्तों, Principle Of Superposition इसको हम Strength Of Materials में अप्लाई कर रहे हैं, और एक बात आपको याद रखना पड़ेगा, Strength Of Materials में हम इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम के लिए, स्टैटिक इक्विलिब्रियम के लिए हम स्टडी करते हैं। यानी कि ये जो Principle Of Superposition, ये जो फेनोमेना है, ये आप तभी अप्लाई कर सकते हो जब आपका जो भी बार या फिर बॉडी या फिर कंपोनेंट है वो स्टैटिक इक्विलिब्रियम में है, राइट। अभी यहाँ पर जो मैंने एग्जांपल दिया था वो हम चेक करते हैं कि स्टैटिक इक्विलिब्रियम में है कि नहीं। स्टैटिक इक्विलिब्रियम में मतलब क्या है, जो भी इस बॉडी के ऊपर फोर्सेस लग रहे हैं उन सबका अल्जेब्रिक सम जीरो होना चाहिए। मतलब क्या है, summation of forces needs to be equal to zero, तभी हम Principle Of Superposition हम अप्लाई कर सकते हैं। तो देखते हैं हम, मैं एक अजम्पशन करता हूँ कि लेफ्ट की तरफ जाने वाले फोर्सेस मेरे निगेटिव होंगे, राइट की तरफ जाने वाले फोर्सेस मेरे पॉजिटिव होंगे, राइट। तो यहाँ पर देखो टेन किलोन्यूटन टूवर्ड्स लेफ्ट जा रहा है, सो minus ten, five kilo newton ये भी लेफ्ट की तरफ जा रहा है, यहाँ पर देखो तो ये भी माइनस फाइव होगा। थर्टी किलोन्यूटन टूवर्ड्स राइट जा रहा है, सो पॉजिटिव थर्टी।
Fifteen kilo newton again negative की तरफ जा रहा है, सॉरी लेफ्ट लेफ्ट की तरफ जा रहा है, सो माइनस फिफ्टीन। तो इन सब का अल्जेब्रिक सम क्या होगा दोस्तों, minus ten minus five minus fifteen plus thirty minus fifteen, तो ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो इक्वल टू ज़ीरो। तो यहाँ पर हमारा जो कंडीशन है वो सेटिस्फाई हो रहा है, तो हम इस प्रॉब्लम के ऊपर Principle Of Superposition अप्लाई कर सकेंगे। तो दोस्तों ये कंसेप्ट आपको और अच्छे से समझने के लिए एक क्विकली एक प्रॉब्लम डिस्कस कर लेते हैं। तो प्रॉब्लम में हमें दिया हुआ है a steel bar of cross sectional area 200 mm square is loaded as shown below. Find the change in the length of the bar if E, E क्या है, यंग्स मॉडुलस या फिर मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, जो कि हमें दिया हुआ है 200 GPa। तो यहाँ पर हमें ए, बी और बी सी एक कंपोनेंट या फिर एक बार दिया हुआ है, जिस जिसके ऊपर ए एंड के ऊपर 50 किलोन्यूटन फोर्स लग रहा है, बी एंड के ऊपर 20 किलोन्यूटन फोर्स लग रहा है, सी फोर्स के ऊपर 30 किलोन्यूटन फोर्स लग रहा है। सबसे पहले अगर ये फोर्सेस स्टैटिक इक्विलिब्रियम में है तभी हम Principle Of Superposition अप्लाई कर पाएंगे। तो क्विकली हम चेक कर लेंगे कि भाई Principle Of Superposition हम अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं। तो हमें उस लिए उसके लिए क्या करना पड़ेगा, summation forces in x direction shall be equal to zero. Again वही साइन कन्वेंशन यूज़ करेंगे, लेफ्ट की तरफ जाने वाले फोर्सेस निगेटिव, राइट की तरफ जाने वाले फोर्सेस पॉजिटिव। तो ये 50 किलोन्यूटन टूवर्ड्स लेफ्ट जा रहा है, so that will be minus fifty. Next 20 kilonewton right की तरफ जा रहा है, सो पॉजिटिव 20। 30 किलोन्यूटन भी राइट की तरफ जा रहा है, सो पॉजिटिव 30। तो इन सब का अगर हम अल्जेब्रिक सम करेंगे तो ज़ीरो आ जाएगा। तो ये कंडीशन हमारा सफाइस हो रहा है, तो हम Principle Of Superposition इसके ऊपर अप्लाई कर पाएंगे। आपके इन्फॉर्मेशन के लिए बताना चाहूँगा दोस्तों, ये प्रॉब्लम मैंने रेफरेंस बुक से उठाया है, R S Khormi strength of material जिनका टेक्स्ट बुक है और रेफरेंस बुक है, उसमें ये पहला ही प्रॉब्लम है, सॉल्व प्रॉब्लम है, तो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। बट वहाँ पर डिफरेंट तरीके से सॉल्व किया हुआ है, यहाँ पर मैं एक सिंपल अप्रोच आपको बताऊँगा तो आपको ईजी होगा इस इस तरीके से प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए। सबसे पहले इस तरीके के प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए हमें इंडिविजुअल पार्ट का फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ कर लेना है। देखो यहाँ पर free body diagram part A B के लिए ड्रॉ करता हूँ मैं, ये हो गया, ये पार्ट ए बी के लिए फ्री बॉडी डायग्राम है जिसका लेंथ है 300 mm। अब देखो ए पार्ट के ऊपर कितना फोर्स लग रहा है, 50 किलोन्यूटन, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ 50 किलोन्यूटन। अब जैसा कि मैंने बताया तो दोस्तों ये कंडीशन सफाइस होना चाहिए, समेशन एफ एक्स। तो यहाँ पर 50 किलोन्यूटन फोर्स अगर लेफ्ट की तरफ लग रहा है तो इसको इक्विलिब्रियम में रखने के लिए 50 किलोन्यूटन एडिशनल फोर्स यहाँ पर लगाना पड़ेगा, तभी summation F x equal to zero होगा, राइट। ये फोर्स मैंने खुद से लगाया है, ठीक है। अब ध्यान से देखना, बी सी पार्ट का भी मैं फ्री बॉडी डायग्राम बना लेता हूँ।
B C. अब इसका लेंथ है 500 एम एम। Now B point के ऊपर मैंने एडिशनल 50 किलोन्यूटन फोर्स लग, लग, लगाया हुआ है, राइट। ये मैंने खुद से लगाया है, तो सिमिलरली 50 किलोन्यूटन लेफ्ट की तरफ जाने वाला एक और फोर्स मुझे लगाना पड़ेगा। समझ रहे हो आप? ये देखो ये बी पॉइंट है, यहाँ पर ये मैंने फोर्स लगाया 50 किलोन्यूटन, मुझे यहाँ पर ये वाला फोर्स भी लगाना पड़ेगा, तभी बॉडी इक्विलिब्रियम में आएगा, क्योंकि ये फोर्सेस मैं खुद से लगा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर कुछ देख रहे हो आप 50 20 30, बी पॉइंट के ऊपर 20 है, बट इसको मैं बाद में देखूंगा, बट अभी 50 किलोन्यूटन का मैंने फोर्स लगाया हुआ है जो कि ए बी को इक्विलिब्रियम में रखेगा। एट द सेम टाइम मुझे लेफ्ट की तरफ जाने वाला 50 किलोन्यूटन यहाँ पर लगाना पड़ेगा, ठीक है। अब देखो ये ब-, अब मेरे पास कौन से फोर्सेस बचे, ये 50 kilo newton, next B point के ऊपर ये 20 किलो न्यूटन का फोर्स लग रहा है। ध्यान से समझना, ये 50 किलो न्यूटन और ये 20 किलो न्यूटन। तो यहाँ पर रिजल्टेंट फोर्स कितना बचेगा, नेट फोर्स कितना बचेगा, 30 किलो न्यूटन, क्योंकि 50 किलो न्यूटन लेफ्ट की तरफ जा रहा है, 20 किलो न्यूटन राइट की तरफ जा रहा है, तो नेट फोर्स कितना बचा, 30 किलो न्यूटन। अब ये जो फोर्स होगा वो यहाँ पर अप्लाई होगा 30 किलो न्यूटन। अब आपका आंसर, ये जो आपने फोर्सेस कैलकुलेट किए वो करेक्ट है कि नहीं वो भी आप क्रॉस चेक कर सकते हो, ठीक है। अब देखना ये 30 किलो न्यूटन लग रहा है बीसी पार्ट के ऊपर, बीसी पार्ट को भी इक्विलिब्रियम, स्टैटिक इक्विलिब्रियम में रखने के लिए सी पार्ट के ऊपर भी टेंसाइल नेचर का 30 किलो न्यूटन फोर्स लगाना पड़ेगा, करेक्ट है, क्योंकि summation F X needs to be zero. अब यही 30 किलो न्यूटन फोर्स आपको यहाँ पर दिख रहा है दोस्तों, जो कि हमें गिवन था। तो अगर यहाँ पर 30 के, यहाँ पर 30, यानी कि आपके जो भी अजम्पशंस है वो करेक्ट है, जो भी आपके फोर्सेस की डायरेक्शन है वो भी करेक्ट है। I hope आपको ये समझ में आया होगा दोस्तों, ये यहाँ पर हमने फोर्सेस को कैसे डिवाइड किया हुआ है। ओके, तो यहाँ पर अभी ए बी पार्ट और बी सी पार्ट का हम quickly, uh, change in length calculate करेंगे। Delta L, total length of this bar A C, यहाँ पर मैं लिखता हूँ A C equal to delta L A B plus delta L B C. Principle of superposition के अकॉर्डिंग अल्जेब्रिक सम करना पड़ेगा, जो कि यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है। So delta L A B, so यहाँ पर P one L one upon A E plus P two L two upon A E. Now P one कितना है हमारे पास, 50 किलो न्यूटन। अब यहाँ पर नेचर देख सकते हो आप टेंसाइल है, यहाँ पर एक और कंसिडरेशन होता है, नेचर अगर टेंसाइल है तो आपको पॉजिटिव कंसिडर करना है, नेचर अगर कंप्रेसिव है फोर्स का तो आपको निगेटिव कंसिडर करना है। तो यहाँ पर हमारा ए बी पार्ट के ऊपर जो फोर्स लग रहा है यहाँ पर देख सकते हो वो दोनों टेंसाइल है, तो यहाँ पर मैं पॉजिटिव लिखूंगा five hundred fif-, sorry, fifty kilo newton. तो सारी वैल्यूज़ हम न्यूटन में लिखेंगे, इसलिए into ten raise to three into length है इसका थ्री हंड्रेड, एरिया हमें गिवन था 200, 200 into modulus of elasticity was 200 GPa। तो जीपीए मतलब क्या हुआ हो गया दोस्तों, 200 into ten raise to three newton per M M square. Okay, ये इसका कन्वर्जन होता है। तो वही यहाँ पर मैं लिखूँगा 200 into ten raise to three plus अब नाउ पी टू मतलब बी सी पार्ट के ऊपर, बी सी पार्ट के ऊपर भी अगर आप देख सकते हो तो 30 किलो न्यूटन फोर्स जो एक्ट हो रहा है वो टेंसाइल नेचर का है, तो वो ये भी वैल्यू पॉजिटिव आएगी। सो पी टू होगा हमारा 30 किलो न्यूटन इंटू इसका लेंथ है 500 डिवाइडेड बाय एरिया है common 200 M M square, 200 into again modulus of elasticity is same for both the bars, so 200 into ten raise to three. तो अब हम इसे कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर ए बी पार्ट के लिए इलोंगेशन आ रहा है point three seventy five M M, C D B C part के ऊपर कितना आएगा 30 into five hundred divided by two hundred into two hundred. B C part के लिए भी डिफॉर्मेशन पॉइंट थ्री सेवेंटी फाइव आ रहा है। सो दोनों का सम करेंगे तो हमें मिल जाएगा पॉइंट सेवेंटी फाइव एम एम। तो दोस्तों यहाँ पर हमें डिफॉर्मेशन, रिजल्टेंट डिफॉर्मेशन जो कि हमें मिला है point seventy five M M for the given bar A C, ये वैल्यू पॉजिटिव आ रही है, पॉजिटिव वाली आ रही है मतलब इस बार का होने वाला है इलोंगेशन। अगर ये वैल्यू नेगेटिव आती इसका मतलब क्या होगा, ये बार का जो लेंथ है वो डिक्रीज हो, हो रहा है, मतलब बार में कंप्रेशन आ रहा है, राइट। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने Principle Of Superposition के बारे में स्टडी किया। अगर आपको इस वीडियो को लेकर लेकर या फिर इस टॉपिक को लेकर कुछ डाउट है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, I will try to help you out. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you, thank you so much.